वेलकम दोस्तों कैसे हो उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे और हमारे चैनल ट्रेन रन्वी लोग में आपको बहुत बहुत स्वागत है और हमने आपको पिछले वीडियो में जो जानकारी दी थी आसारवा से जैपुर्ष चलने वाली ट्रेन के बारे में हमने आपको जा जानकारी देंगे एंदाबाद से न्यू चलने वाली ट्रेन आसारवा से इंदोर तक जिसका नाम है वीर भूमी एक्सप्रेस और इसका नंबर है 19330 और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने जे पहले आपने अगर हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं करा है तो सस्क्राइ दोस्तों अब हम वीडियो में बढ़ते हैं और देखते हैं इसमें इंजन कौन सा लगा हुआ है हाँ दोस्तों अब हम आ गया हैं इंजन के पास और इसमें आबू रोड का डेवलू डीजी फोल्डी लोको मोटो लगा हुआ है दोस्तों यह ट्रेन आसारवा से दोपहर दो बच के 15 मिलेट पर छूटती है और इन दोर दूसरे दिन सुबा 7 बजे पोचती है और दोस्तों इस ट्रेन की दूरी 785 किलोमेटर है और इस ट्रेन को 45 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से चलाई आती है दोस्तों यह ट्रेन हिम्मत नगार उदैपूर और मावली जक्सन और रतलाम और उज्जैन के रास्ते इंदोर तक पोचती है हाँ तो अब बात करते हम आसारवा इस्टेशन की इस्टेशन पर अभी कंट्रेक्शन काम चल रहा है दोस्तों आप अगर अपना प्रस्टनल वहां लेके आते हैं एंट्री गेट से देखेंगे राइट साइड में पे पार्किंग की सुईधा भी है यहाँ पे केंटीन अभी फिलाल एक ही है आप इस्टेशन में जैसे एंट्री करोगे राइट साइड में देखोगे वो केंटीन वहीं पर मिलेगा आपको आसारवा इस्टेशन पर फुल तीन प्लेट फोर्म है और वीर भूमी एक्स्प्रेस प्लेफोर्म नमबर तीन पर लगी हुई है दोस्तों अब हम बात करेंगे इस ट्रेन की कोच की और इस ट्रेन में लेच भी कोच लगा हुआ है और इस ट्रेन में टोटल बाइस कोच लगे हुए है इस ट्रेन में तीन जनरल कोच है इसका किराया 230 रुपिया है और आठ सलीपर कोच है इसका किराया 410 रुपिया है और थर्ड एसी के छे कोच है इसका किराया 1110 रुपिया है और दो सेकेंड एसी है इसका किराया 1585 रुपि एक जनेरेटर कार और एक लगेज कोज भी लगा हुआ है और इसके टोटल 32 स्टोप है इन सभी स्टोप के अर्राइवल डिपाचर और होल्ड का टाइम बताने जाओंगा तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी इसलिए मैं आपको डिस्क्रेप्शन में इसकी पू दोस्तों इस्ट्रेंग की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंड में जरूर बताना और अब हम करते यहीज़े वीडियो को आएण फिर मिलेंगे अगले वीडियो में जब तक के लिए चैहित